हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आप सभी के सामने लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। देखिए, आज क्या था, आरआरबी ग्रेड बी का पेपर है, ठीक है, और 2022 ग्रेड बी का पेपर है फेस वन का, ठीक है। इस बात को आप ध्यान से समझिएगा कि इस पेपर के अंदर क्या है, डिटेल एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं आपका Shift 1 के रिव्यू का, ठीक है। Shift 1 का डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो चलिए इस एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपका एग्ज़ाम भी है और हम नहीं चाहते कि आपका एग्ज़ाम जो है टाइम वेस्ट हो। आपका 10-5 मिनट से ज़्यादा भी टाइम अगर आपका लग जाता है किसी वीडियो के अंदर तो बहुत टाइम वेस्टिंग हो जाएगा वो। तो चलिए इस डिटेल एनालिसिस को करते हैं, ठीक है। देखिए, इसमें आपको एक बात बता दूं कि सबसे पहली चीज़ सेक्शन जो है आपका इंग्लिश का, इंग्लिश का सेक्शन ऐसा रहा कि जिसमें बच्चों ने 21 से 24 क्वेश्चन बना दिए 30 क्वेश्चन में से, ठीक है। याद रखिएगा, रीजनिंग में बच्चों ने बताए हैं 27 से 33 क्वेश्चन ईजिली बना रहे हैं बहुत आराम से, आउट ऑफ 60, ठीक है। और इसके बाद क्वांट का जो सेशन रहा इसमें 30 में से बच्चों ने बताया कि सर मैं जो है 17 से 21 क्वेश्चन बहुत आराम से बना ले जा रहा हूँ, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस का जो क्वेश्चन रहा वो बता रहे हैं 47 से 53 क्वेश्चन 80 में से बना रहे हैं। ओवरऑल जो बच्चों का रहा कम से कम 127 और ज़्यादा से ज़्यादा 143 क्वेश्चन ही बच्चे बना पाए, क्योंकि हमारा अभी तक जितने बच्चों से कांटेक्ट हो पाया उन्होंने यही चीज़ बताई है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। पेपर कैसा आ रहा है, चलिए सेक्शन वाइज बात कर लेते हैं और कितने क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाते हैं इस बात को देख लेते हैं। तो देखिए, अगर आपका हम बात करते हैं किसकी, अगर हम बात करते हैं आपकी मैथ की, ठीक है, जिसे क्वांट सेक्शन बोलते हैं, तो इसमें डीआई आपकी 5 नंबर की, यानी 5 क्वेश्चन डीआई से आए थे जो इजी से मॉडरेट लेवल के थे, ज़्यादा कोई हार्ड डीआई नहीं थी। क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 के जो क्वेश्चन आते हैं ये 4 क्वेश्चन थे जो इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। डाटा डाटा एफिशिएंसी की अगर बात करते हैं तो ये 3 क्वेश्चन थे जो कि मॉडरेट लेवल के आए हुए थे। और नंबर सीरीज से देखिए 6 क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं जो इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। मिसलिनियस, मिसलिनियस में आपका परसेंटेज, टाइम और वर्क और पैटर्न, पार्टनरशिप, बोट एंड स्ट्रीम जो है आपका ये 12 क्वेश्चन पूछे गए जो इजी से मॉडरेट लेवल के थे। ओवरऑल 30 क्वेश्चन यहाँ पर थे। चलिए आगे देखते हैं। आगे अगर बात करते हैं तो हम देखेंगे टॉपिक आपका कौन सा, इंग्लिश की बात करते हैं तो इसमें देखिए रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन से 10 क्वेश्चन पूछे गए मॉडरेट लेवल के। एरर डिडक्शन से जो है 5 क्वेश्चन आए थे वो easy to moderate. Sentence arrangement के 5 क्वेश्चन आए थे इजी टू मॉडरेट लेवल के। और क्लोज टेस्ट, ठीक है, आपका जो क्लोज टेस्ट था उसका पैटर्न भी मैंने आपका लिख दिया है, ठीक है, यहाँ पर। तो देखिए इसमें से 6 क्वेश्चन पूछे गए जो बहुत ईजी थे, ठीक है। और वर्ड स्वाइप वाले 4 क्वेश्चन आए थे जो 30 नंबर का टोटल क्या था, 30 क्वेश्चन का ये पेपर था। इसके बाद आप अगर देखते हो उसमें, ठीक है, रीजनिंग की बात कर लेते हैं। किसकी हम बात करते हैं, रीजनिंग की, ठीक है। तो रीजनिंग में आप देखोगे पजल एंड सेटिंग अरेंजमेंट से 20 क्वेश्चन पूछे गए इजी टू मॉडरेट। देखिए कितना मतलब हलवा टॉपिक है ये, ठीक है, एक तरीके से हम कह सकते हैं। देखिए जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है उनके लिए हार्ड भी है और जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं उनके लिए हार्ड भी नहीं है, ठीक है। इसके बाद मशीन इनपुट और आउटपुट से 5 क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग से जो है आठ क्वेश्चन आए थे। और याद रखिएगा स्लो स्लोरिज्म जो है आपका, इससे जो है आपके ओनली और फ्यू वाले जो है, ठीक है, पांच क्वेश्चन पूछे गए थे जो इजी टू मॉडरेट लेवल के थे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं डायरेक्शन सेक्शन की, तो यहाँ पर जो है आपके पांच क्वेश्चन पूछे गए। इसके बाद देखिए आपका जो है क्या ब्लड रिलेशनशिप, ब्लड जो ब्लड रिलेशनशिप है इससे पांच क्वेश्चन आए हैं। अल्फ़ाबेट न्यूमेरिक से जो है आपके दो क्वेश्चन और इनइक्वालिटी से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं। कोडिंग डिकोडिंग से भी पांच क्वेश्चन आए हैं। टोटल साठ क्वेश्चन थे इसमें से, ठीक है। इसके बाद देखिए अगर जीए की बात कर लेते हैं तो जीए सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा गया, देखिए पहली चीज़ जी आई इजी से मॉडरेट लेवल की, और बच्चों ने बताया, ठीक है, और इजी टू मॉडरेट लेवल की थी जिसमें बैंकिंग टर्मिनोलॉजी, ठीक है। इसके बाद स्टैटिक जीके, ये जो थे वाइस वर्सा थे एक दूसरे के, ठीक है। और मोस्ट क्वेश्चन आपके कहाँ से पूछे गए, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करंट अफेयर से आए। और नोबेल प्राइज से जो है क्वेश्चन पूछा गया था, अराउंड दस से बारह क्वेश्चन जो है स्टैटिक जीके और बैंकिंग अवेयरनेस से आए। तो करंट आपको क्या करना है, मजबूत करके जाना है। बैंकिंग अवेयरनेस में आपको टर्मिनोलॉजी जो है बैंक की उसको अच्छे से करके जाना है। इन सारी चीज़ों को क्या है आप करके जाओगे, ठीक है। अगर आप इतना कर लेते हो तो आपका जो है आज का पेपर जो है क्वालिफाइड होने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो कमेंट में बताइएगा, और साथ ही साथ आपको व्हाट्सअप नंबर हमारी स्क्रीन पे दिख रहा है, अगर आपको क्वेश्चंस याद हैं जीए वगैरह के तो आप उनके क्वेश्चंस भी हमें सेंड कर दीजिए, ठीक है। बाकी अभी क्वेश्चंस की जो है वीडियोस मैं अभी आपको बनाकर देता हूँ, ठीक है। तो आप एक बार मुझसे शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए ये रहा आपका एनालिसिस पेपर का, आप इस चीज़ को आप देख लीजिएगा, ठीक है। आपसे मिलते हैं अब अगली वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और भी एनालिसिस के लिए। धन्यवाद बच्चों।